बारत और चाइना के बीच में एक बॉर्डर एग्रिमेंट साइन हो चुका है और आज के समय आप देखोगे ये हेड्लाइन आपको हर जगा दिएगी के जैशंकर साब ने ये बात कंफर्म करती है के भारत और चाइना पेट्रोलिंग के मामले में वापस साल 2020 की स्तिती पे प प्रिक्समंद्री ने कंफर्म करती है के ब्रिक्स समयट 2024 से पहले आप टाइमिंग देखिए ब्रिक्स समयट 2024 से पहले ही ये निउज आती है के इंडिया और चाइना लाइन आफ एक्च्वल कंट्रोल पर डिसेंगेजमेंट करेंगे जो टेंशन सी इस से दुनों जहां पर यूएस, यूके, न्यूजीलेंड, औस्ट्रेलिया और कैनेडा ये सब आते हैं क्या ये जो लगातार इंडिया को टार्गेट कर रहे थे क्या ये भी एक रीजन है देखो मैं काऊंगा कुछ हर्त तक बिल्कुर आपको बोलना होगा जस्टिन टुडू ने प्रा बात सुर रहे हैं ये सिचुएशन तक पहुचने में रश्या का एक बहुत ही क्रिडिकल रोल रहा है और नहीं इंडिया चाइना ओपन ली ये बात बोलेंगे नहीं कि रश्या ने हमको यहां पर पुचाने में हल्प करी है बट आप इंडिया के फॉरेंड सेक्टरी से ये और उस ताइम मुझे अच्छे से याद है यहां पर आप देख पाऊगे सप्टेंबर दोजार चॉबिस का आर्टिकल है एक तो व्लादमर पुतिन से मिलना है साथी साथ चाइना के जो यहां पर रप्रेजेंटेटिटिव्स आ रखे हैं उन से भी मिलना है तो दोवाल आपकी सेंट पीटर्सबर्ग में एक मीटिंग भी हुई थी वैंग यह से बताया गया था कि दोनों कंट्रीज ने यहां पर यह जो सेंटेंसे यह जो वर्ड यूस किये कि हमको म्यूचुल ट्रस बढ़ाना होगा कंटिमियूस कम्निकेशन बहुत इंपॉरेंट है ऐसी प्राइमेरली मैं काऊंगा रश्या का एक बहुती बड़ा स्वार्थ है कि इंडिया और चाइना आपस में लड़ेना ये दुनों कंट्रीज इखटा आएं दुनों लड़ते हैं अगर तो ब्रिक्स कमजोर होता है रश्या को इससे एक बहुती बड़ा जियो पॉलिटिकल चलेंज ये फेस करना पड़ता है कि इंडिया चाइना के जब रिलेशन्स खराब होंगे तब इंडिया के आटोमेटिकली रिलेशन्स इंप्रूव होने स्टार्ट हो जाएंगे वेस्टन कंट्रीज के साथ तो रश्या के लिए बहुत इंपॉरेंट था कि आने वारा जो ब्रिक समिट है अभी जो ब्रिक समिट होगा कजान में वहाँ पर शीजिंग पिंग आए नरेंदर मोदी आए और दोनों के साथ व्लादेमर पुतिन फोटोस भी खिचवाए दे कि बाकी और लीडर्स भी आएंगे बढ़ आप भी जानते हैं कि पूरा वर्ल्ड मीडिया उ से जल्द लाइन ऑफ एक्च्वल कंट्रोल में डिसेंगेजमेंट करेंगे उसका फल हमको यहाँ पर फाइनली दिख रहा है और यहाँ पर आप लोग देख पाऊगे बहुत इंपॉरेंट वीडियो है भारत के फॉरण सेक्टरी की जैशंकर साब के बाद सबसे इंपॉरे पर उनके सोल्जर्स हमारे सोल्जर्स यह ध्यान रख रहे हैं कि कोई किसी के एरिया में एंडर तो नहीं हो रहा यहाँ पर सिचुवेशन खराब कब हुई थी जब चाइना ने पेट्रोलिंग थोड़ी और अग्रसिवली करनी शुरू कर दी जब वो हमारे लाके में आने क कुशिश कर रहे थे इसी वेज़े से गलवान हुआ वेरियस और इंस्टेंसेज हुए तो अब बात यह की जारी है कि यह सारी प्रॉब्लम शुरू 2020 में हुई थी ना चलिए 2020 के स्टाटस पे वापस चले जाते हैं और यह मैं कहूंगा भारत के लिए एक बड़ी डिप्लो कि यह सुन पाएंगे अब यहां पर अगला स्वार आपका यह आएगा मगर चाइना के शीजिंग पिंग अगर इंडिया के साथ डिसेंगेजमेंट करना चाहते हैं तो दूसरी तरफ चाइना वार की बाते क्यों कर रहा है यह वीडियो डिसेंडी सोचल मीडिया में काभी वायल ही थी यह आप द और यहां पर शीजिंग पिंग फैसनेवल कपड़े पैन कर अपने आर्मी को यहां पर यह कह रहे हैं कि वार के लिए प्रिपेर हो जाओ वार कभी भी स्टार्ट हो सकती है और यह स्टेट्पेंट शीजिंग पिछले तीन सालों से दे रहे हैं बर धीरे धीरे हम यह देख हैं कि यह स्टेट्मेंट्स ना हमेशा वार के लिए प्रिपेर रहना चाहिए इससे शिफ्ट होकर वार के लिए प्रिपेर हो जाओ यहां तक पहुच चुकी है तो ऑवियसी बाता देखिए शी जिंग पिंग चाइनीज गवर्मेंट यह कोई भोले बच्चे नहीं है कि व बहुत ज़्यादा ऑक्यूपाइड है युक्रेइन में इसराइल में और इसराइल के लिए बिलियंज ओफ डॉलर्स यूएस दे रहा है पैकेजिस में तो अब अचानक से सब के वीच में अगर चाइना और ताइवान की वार भी हो जाती है तो यूएस को बहुत ही ज़्य जादा प्रॉब्लम आने वाली है तो इसलिए चाइना भी जानता है के इंडिया के साथ इस वक्त एक एग्रीमेंट करना एक बहुत ही अच्छा डिसिजन है इससे रश्या भी काफियत तक खुश हो जाएगा ये भी अपनी मिलिटरी का जादा फोकस डाल पाएंगे हर कंट्री इंडिया को पीस्फुल बॉर्डर चाहिए विच चाइना रश्या चाता है ब्रिक्स युनाटेट रहे रश्या को ये मिल जाएगा और चाइना भी अभी के लिए इंडिया से उलजना नहीं चाता सो एवरिवान इस गेटिंग वाट दे वांट नो पर्मेंट फ बुश्वलेथ इंजिनियस कॉंप्लेक्स यहाँ पर देखो एक दो बिलियन साल पुराना एक पत्थर था साइंटेस्ट ने इस पत्थर को खोला और इसके अंदर सबसे पुराने जो माइक्रो और्गैनिजम से अर्थ की हिस्ट्री के वो मिले हैं आपको बताना है के BIC यह कहां पर लोकेटेड है जहां पर यह 2 बिलियन एर का जो यह पत्थर है इसको BIC में से उपन किया गया था यह है यहां पर आपकी आपकी आप्शन्स इस वीडियो की कॉमेंट सेक्शन में जाइए यहां पर आपको मिल जाएंगे यह लिंक नौ इदर आप देख पाओगे UPSC 2025 बैच का जो यह लिंक है यूजुली इस कोर्स का प्राइस हुआ करता था 26,000 कोर्ड डिसकाउंट लगाने के बाद यह 20,000 के आसपास हुआ करता यहां पर आप देखोगे आज के समय अगर आप यहां पर यूज करते हैं कोड PD10 तो प्राइसेस बहुत ज़़ा गिर जाएंगे 19,000 में आप 2025 का P2Y बैच कर सकते हैं पर्चेस में यहां पर आपको याद दिला दूँ P2Y हम इसको इसलिए कहते हैं क्योंके यहां पर आपको Prelims, Mains और Interview तीनों की तियारी कराई जाती है यहां पर आपको और उसके लावा आप अगर 2026 का बैच देखोगे तो यहां पर कॉमेंट सेक्शन में जो यह लिंक है UPSC 2026 इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने यह पेज खुल जाएगा बाइद अगर आप मुबाइल यहां पर आप देखोगे जो प्राइज यूजुली होता था बहुत जादा इधर भी आपको एक मैसिव डिसकाउंट मिल रहा है 36 महीने की विरलेटी वाले कोर्सेज आपको यहां पर मिल रहे हैं फॉर जस 28,000 रुपीज एक्रॉस स्टडी आइक्यू हैवी डिसकाउंट च आपको नहीं मिल रहा तो गेट था मैक्सिमुम डिसकाउंट पॉसिबल यूज अ कोड पीटेन और सेव मनी और याद रखिएगा यह सेल बस कुछी दिनों की है आपके पास एक गोल्डन ओपर्चुनिटी है तो बाइद इस कोर्सेज ऑन फेस्टिव सेल बात में साल के बा यह सेज़ आपर्राओर्त ज